अब आखिरकार मनीष कश्यप के समर्थन में सोनू सूद उतर ही गए। जो सोनू सूद इतने लंबे समय तक खामोश थे, वो भी खामोश इस तरह से थे जैसे लग ही नहीं रहा था कि मनीष कश्यप के साथ कुछ भी हुआ हो। लेकिन जब मनीष कश्यप का मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, उन पर NSA जैसी गंभीर धारा लगा दी गई है, मनीष कश्यप के समर्थन में ना तो कोई नेता बोलना चाहता है, ना कोई अभिनेता बोलना चाहता है, ना कोई टीचर बोलना चाहता है, ना कोई बड़ा पत्रकार बोलना चाहता है, तब सोनू सूद ने मनीष कश्यप के फेवर में ट्विटर पे ट्वीट भी किया है। उन्होंने क्या ट्वीट किया है पहले मैं ये पढ़ के सुना देता हूं और इसके बाद हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि आखिरकार इतने लंबे समय तक सोनू सूद खामोश क्यों थे। उन्होंने लिखा है कि जितना भी मैं मनीष कश्यप को जानता हूं, उसने हमेशा बिहार के लोगों के भले के लिए ही आवाज उठाई है। हो सकता है उससे कुछ गलती भी हुई हो, पर यह मैं बात यकीन से कह सकता हूं कि वो देश हित के लिए ही लड़ा है। न्याय और कानून से ऊपर हमारे देश में कुछ भी नहीं, जो भी होगा सही ही होगा। लेकिन सोचिए कि मनीष कश्यप के मामले में सोनू सूद इतने लंबे समय तक खामोश क्यों थे? वो भी वो सोनू सूद जिसके लिए मनीष कश्यप ने उनके गांव में जाके उनकी बहन का चुनाव प्रचार किया था, सोनू सूद के साथ कई कई बार लंबा लंबा इंटरव्यू किया था, खुलेआम अपने सच तक चैनल के माध्यम से सोनू सूद की बहन के लिए वोट तक मांगा था। सोनू सूद को जब बिहार आना था तब मनीष कश्यप ने जोर शोर से प्रचार भी किया था और अपनी ही गाड़ी में एयरपोर्ट से बैठा के वो हॉल तक भी लेके आए थे। जानते हैं सोनू सूद खामोश क्यों थे? उसका संभवतः कारण यह हो सकता है कि शुरू में मनीष कश्यप के खिलाफ ऐसा माहौल बनाया गया कि किसी को लगा ही नहीं कि मनीष कश्यप सही है या गलत है। हर कोई एक बार सोचने पर मजबूर हो गया कि क्या सच में मनीष कश्यप इतना बड़ा अपराधी है कि उसके चेहरे को गमछी से ढक दिया जाता है, इतना बड़ा अपराधी है कि उसको नीचे जमीन पर बैठा दिया जाता है, उसके साथ ऐसा सलूक किया जाता है। लेकिन कुछ समय के बाद सबको समझ में आने लगा कि मनीष कश्यप से भले ही अनजाने में गलती हुई हो, पर यह सच है कि उनके साथ जो हो रहा है वो ज्यादती है। सोचिए कि मनीष कश्यप पर NSA लगा दिया गया और NSA लगा देने के बाद सिर्फ मनीष कश्यप नहीं बल्कि मेन स्ट्रीम मीडिया के बड़े-बड़े पत्रकारों ने सरकार की बुराई की है, चाहे वो आज तक की चित्रा त्रिपाठी हो, ऑप इंडिया वाले अजीत भारती हो या फिर कोई और, सबने सरकार से सवाल पूछा है कि क्या मनीष कश्यप सच में इतना बड़ा दोषी है कि उसको NSA लगा दिया गया। एक और बात समझिए, मनीष कश्यप की जब गिरफ्तारी हुई तब सब लोग डर के मारे खामोश हो गए।
लेकिन उसी समय मनीष कश्यप से मिलने उनका एक दोस्त गया था, नाम नागेश सम्राट। वो नागेश सम्राट जब वो मनीष कश्यप का हाथ पकड़ता है और मनीष कश्यप की आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो वीडियो खूब वायरल हुई थी। लेकिन पता है, मात्र उतनी छोटी सी गलती के लिए कि कोई कैसे मनीष कश्यप से मिलने चला गया, कोई कैसे ऑन रिकॉर्ड कैमरे के सामने कहता है कि ठीक बात, तू अंदर जा तरह जा, हमनी के बाहर बानी जा, हमनी के लड़ाई लड़ल जाई। सरकार के निर्देश पर उसे भी सलाखों के पीछे ढकेल दिया गया। जबकि पूरा बिहार जानता है कि पिछले कई महीनों से मनीष कश्यप और मनीष कश्यप के दोस्त नागेश सम्राट के बीच कुछ भी ठीक नहीं था। नागेश सम्राट मनीष कश्यप के खिलाफ जहर उगल रहे थे, लेकिन आखिरी में उनको लगा कि मनीष कश्यप के साथ कुछ गलत हो रहा है तो वो मिलने चले गए। एक वीडियो भी बन गई जिसमें वो कहते हुए नजर आ रहे थे कि घबरा मत, हमनी के बाहर बानी जा, हमनी के लड़ाई लड़ल जाई। और उसके दो दिन के बाद ये खबर सामने आती है कि जो व्यक्ति मनीष कश्यप से मिलने गया था उसे उसका दोस्त बना के वो भी इस खेल में शामिल है, उसको भी गिरफ्तार करके सलाखों के पीछे डाल दिया गया। और जब ये खबर सामने आई तो स्वाभाविक है कि हर कोई डर ही जाएगा, हर कोई चुप हो ही जाएगा कि अगर अब हम मनीष कश्यप का समर्थन करेंगे तो शायद हमें भी सलाखों के पीछे डाल दिया जाएगा। और अब जब मनीष कश्यप पर NSA लगा, सबके मुंह में दही जब जम गया, तब सोनू सूद निकल के बाहर आए और मनीष कश्यप के लिए समर्थन में ये ट्वीट भी किया, जिसे अभी आप लोग देख रहे हैं। और यकीन मानिए, जितने भी बिहार के लोग हैं वो ज्यादातर लोग सोनू सूद के इस कदम का समर्थन कर रहे हैं। लेकिन एक सवाल सोनू सूद से जरूर पूछ रहे हैं, सोनू सूद जी, आप मनीष कश्यप के समर्थन में आए पर संभवतः आपने बहुत देर कर दी। मतलब इतनी देर कि अब फर्क ही नहीं पड़ता कि मनीष कश्यप के समर्थन में कौन क्या लिख रहा है, कौन क्या विरोध में कर रहा है। और उसका कारण यह है कि अब मनीष कश्यप का मामला कोर्ट में है, वो भी सुप्रीम कोर्ट में। और मनीष कश्यप के खिलाफ में जो वकील खड़े हैं वो कोई साधारण वकील नहीं है, मतलब उनसे पार पा पाना कोई इतना आसान नहीं है। और एक बात तय मान लीजिए, मनीष कश्यप को बेल अब इतनी जल्दी मिलेगी नहीं। हकीकत यही है, चाहे आप इसे स्वीकार करें या स्वीकार न करें। बाकी देखने के लिए धन्यवाद। आप देख रहे थे Public Platform, मेरा नाम Kumar Abhinav है।